हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी गाय भैंस ब्या गई है, ब्याने के बाद जेर यानी जिसे हम देसी भाषा में खेड़ी भी कहते हैं, जेर नहीं गिरा रही है तो आप क्या दोगे ताकि आपकी गाय भैंस आसानी से जेर को गिरा सके। उससे पहले दोस्तों अगर आप सब हमारे YouTube channel पर नए हो तो प्लीज़ YouTube channel को सब्सक्राइब करो। अगर आपको किसी प्रकार की समस्या आ रही है तो प्लीज़ वीडियो में कमेंट करो, मैं आपके लिए पर्सनली वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों आप सब मेरे हाथ में देख रहे हो शक्ति टोन है जो इंट्रा यूट्राइन है। अगर हम बात करें तो यह पशुओं की जेर गिराने में, जेर निकलवाने में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप अपने पशुओं को यह शक्ति टोन देते हो तो आपका पशु दो से तीन घंटे में जेर को आसानी से रिमूव कर पाएगा। साथ ही साथ आपके यूट्रायूनाइन यानी गाय भैंस के बच्चेदानी की सफाई भी होता है। और साथ ही साथ दोस्तों यह शक्ति टोन होता क्या है, हमारी कभी-कभी हमारी गाय भैंस कंसीव नहीं करती है, हम याई और बुल से करवा क्रॉस करवाते हैं, उसके बाद भी हमारी गाय भैंस नहीं ठहरती है, गाभिन नहीं ठहरती है, उसमें भी आप पशु को शक्ति टोन दे सकते हो। क्योंकि दोस्तों इसका काम जो होता है आप देख सकते हो, बच्चेदानी के साथ साथ बच्चेदानी की सफाई भी करता है। जैसे आप सबको पता होगा, अगर किसी भी प्रकार की समस्या आपके पशु में रहेगी बच्चेदानी से संबंधित तो सारी समस्या का समाधान करेगा। साथ ही साथ उसके यूट्रस को यानी बच्चेदानी की साथ ही साथ यह सफाई भी करता है। इसलिए आप उसमें भी अगर आपकी गाय भैंस कंसीव नहीं करती है तो उसमें भी आप शक्ति टोन अपने पशुओं को दे सकते हो। अगर दोस्तों हम इसकी एमआरपी की बात करें तो आपको मैं दिखा देता हूँ इसकी एमआरपी कितनी है। तो दोस्तों आप मैं आपको दिखा देता हूँ तो आप जान भी जाओ, इसकी एमआरपी केवल एक सौ पैंतालीस रुपये है। जी दोस्तों, केवल एक सौ पैंतालीस रुपये में आपको पाँच सौ एम एल शक्ति टोन मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप एक लीटर का लेते हो तो आपको दो सौ बीस रुपये में शक्ति टोन मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों शक्ति टोन बहुत ही बेस्ट कंपनी की दवा है। अगर आप भी अपने पशुओं में जेर निकालने या फिर कंसीव करवाने में शक्ति टोन यूज करते हो तो इसका काफ़ी बेस्ट रिजल्ट होता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि मैं एक animal डॉक्टर के साथ साथ एक डेयरी फार्मर भी हूँ और मैं डेली यूट्यूब पे animal से संबंधित वीडियो अपलोड करता हूँ। तो दोस्तों आज के इतना ही, धन्यवाद हमारे प्यारे यूट्यूब फैमिली मेम्बर।